तो गाइस बेसिकली ये वीडियो कोलाबरेशन है 7-Eleven Connect के साथ जो कि एक जबशेदपूल में ओफ-लाइन स्टोर है और यहां पर आपको सारे ब्रैंड के फोन्स मिल जाएंगे और अगर आप मेरे चैनल के थू जाते हो तो काफी अच्छा डिसकाउंट भी मिल जाएगा और काफी सारे ओफर्स भी मिल जाएंगा इस स्टोर पे तो मैंने इस स्टोर का डीटेल सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया है तो डू चेक आउट तो गाइस नोक्या ने रिलीज कर दिया है अपना नोक्या का नया फोन नोक्या 7.2 और यार इस वीडियो में बात करे इसी फोन के बारे में करते हैं इसके अंबॉक्सिंग और देखते हैं क्या कुछ खास है इस फोन में और क्या है बॉक्स कंटेंट मेरा नाम है अविनव आप देख रहे हैं टेकेट 6 लेट्स बिगेंगे दोस्तों हमारे पास यहाँ पर नोक्या 7.2 अपनी नोक्या के स्टैंडर्ड पैकेजिंग के साथ और पीछे की तरफ कुछ की फीचर्स हाइलाइटेड है जैसे इस आप्टिक्स का ट्रिपल लेंस कामरा सेटप गॉलकॉम स्नैपड्राइगन 660 का प्रोसेसर जो कि है अपने प्राइस स्टैंज के साब से काफी तगड़ा प्रोसेसर है और अब हम बात जल्दी से फोन को अनबॉक्स करते और देखते है क्या कुछ है पैकेज कंटेंट तो सबसे पहले हमें या पे मिल जाता है फोन उसे मैं साइड के लिए और फास्ट डेटा ट्रांसफर के लिए और हमें मिल जाता है यहां पर सिम जेक्टर तूल तो अगर फोन को अम जल्दी से बूट करते है और फिजिकल ओवर्वी के बात करे तो हमें इसके राइट साइड पर मिल जाता है वॉल्म रॉकर बटन और इस फोन के उपर वाला सिम ट्रे मिल जाता है और नीचे के बात करें तो हमें पर टाइप सी पोर्ट मिल जाता है एक प्राइमरी माइक्रोफोन मिल जाता है और एक स्टिकर ग्रिल मिल जाता है तो यह फोन के पीछे के बात करें तो यह पीछे का लुक काफी क्लीन सा है एक नोकिया का ब्रैं और अगर फ्रेंट की बात करें तो हमें आप ए 6.3 इंच का फुल HD Plus दिस्प्ले बिल जाता है और यह डिस्प्ले की बात करें तो मुझे डिस्प्ले क्वालिटी भी काफी अच्छी लगी डिटेल्स भी काफी क्लियर है इसमें और इस प्राइस रेंज के हिसाब से मुझे इसका डिस्प्ले अगर देखा जाए तो काफी अच्छा लगा बायोमेट्री की बात करें तो यार इसमें फेस लॉक और फिंगर्पिंट स्कैनर दोनों ही है और यार मुझे इसका फिंगर्पिंट स्कैनर उतना इंप्रेसिव नहीं लगा कभी-कभी यह मिस्मैश हो जा रहा था बैटरी की बात करें तो हमें यार पे यार पैती सो एमेज की बैटरी मिलती है तो मुझे इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से पैती सो एमेज थोड़ा सा कम लगा यह ठीक है यूज करके देखेंगे की बैटरी बैकप कैसा देता है और अब हम बात करें स्टोरीज की तो हमें हमारे पास यहां पे 4GB, 64GB वाला वेरियंट है आपको यह इसका 6GB, 64GB वाला भी वेरियंट मिल जाएगा अबाउट फोन में तो हमें यहां पे दिखेगा कि यह फोन एंडरोइड वन पे चल रहा है जो कि एंडरोइड 9 पाइप बेच्ट है तो यार काफी क्लीन सा इंटरफेस रहेगा इसका एंडरोइड वन के कारण और अगर कैमरा की बात करें तो कैमरा सेट अप तो काफी बढ़िया सा है और मुझे यार काफी सारे मोड है इसमें और हमें यहां पे 48MP का में कैमरा, 8MP का अल्टरावाइड कैमरा और 5MP का डप सेंसिंग कैमरा मिल जाता है तो यार मैं कुछ फोटोज शेयर कर देता हूँ जो की परसनली मुझे पहले इंप्रेशन में फोटोज काफी अच्छे लगे इसके तो यार अब अगर प्राइस की बात कर ले तो हमें यहां पे 4GB, 64GB वाला वेरियंट मिल जाता है करीब अल्मोश्ट 19,000 का और 6GB, 64GB वाला वेरियंट मिल जाता है और मुझे तो परसनली यह फोन काफी अच्छा लगा और आप बताए आपका क्या रही है इस फोन के बारे में क्या नोकिया इस फोन के साथ कमबैक कर पाएगा इंडियन मार्केट में तो यार अगर अगर आपको यह वीडियो जरूर करें और लाइक का बटन जरूर दबाएगा